हेलो दोस्तों, yash tv की फ्रेश वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है। दोस्तों देखिए, streak एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हमेशा हमारे लिए कुछ ना कुछ नया लेकर आता है। तो आज भी मैं आपके लिए एक streak का नया फीचर लेकर आया हूँ, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है और इस वीडियो में आप ही का फायदा है क्योंकि ये फीचर आपकी ट्रेडिंग को बहुत ज़्यादा इंप्रूव करके रख सकता है। तो दोस्तों चलिए सीधा बढ़ते हैं streak की वेबसाइट पर। streak यूज़ करने के लिए हमें zerodha का डीमैट अकाउंट यूज़ करना पड़ता है। streak का लिंक आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फर्स्ट सेवन डेज के लिए फ्री ट्रायल है, तो वहाँ पे आप streak के पेड वर्जन को भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, जैसे निफ्टी Index है जो ऊपर जाते रहता है तो उसके stocks भी सारे ऊपर जाना शुरू करते हैं, और जैसे ही Index नीचे गिरने लगता है तो selling pressure की वजह से बहुत सारे stocks भी ये नीचे गिरने लगते हैं। लेकिन कुछ ऐसे stocks होते हैं जहां पर गिरने के चांसेस बहुत कम होते हैं, यानी यहाँ पे selling pressure जो है वो बहुत ही कम होता है। तो जब मार्केट नीचे गिरते हैं तो वो stocks भी गिरते हैं, लेकिन वो इतना नीचे नहीं गिरते। तो दोस्तों यहाँ पर हम एक scanner रन करके देखने वाले हैं ताकि हमें पता चले कि ये ये stocks है जो वीक नहीं है, और जब निफ्टी ऊपर बढ़ने लगेगा तो ये ऐसे stocks में हम बिड लगा सकते हैं, और हो सकता है ये stocks भी निफ्टी के साथ ऊपर चले जाए क्योंकि यहाँ पे selling pressure कम है और ये stocks पहले से ही ऊपर जाने की पहले से ही कोशिश कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग कंपेयर करके stocks कैसे फाइंड आउट करने हैं उसके लिए एक scanner रन करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर scanner पे कर्सर लेकर जाऊंगा एंड क्रिएट scanner पर क्लिक कर दूंगा। क्रिएट scanner पर क्लिक करते ही एक ऐसा ब्लैंक विंडो ओपन हो जाएगा जहां पे हमें अपनी कंडीशंस फिल करनी है। तो सबसे पहले स्कैन ऑन मतलब हमें कौन से stocks को स्कैन करना है, तो उसके लिए मैं निफ्टी 500 को लूंगा, उसमें हमें एक scanner रन करना है। टाइम फ्रेम में लूंगा 5 मिनट्स का एंड चार्ट टाइप में रखूंगा कैंडल स्टिक, तो ये सेम रख देंगे। यहाँ पे हम एक सिंपल सी कंडीशन लगाएंगे ताकि हमें ऐसे stocks मिले जहाँ पर selling pressure नहीं है। अब हम दोस्तों यहाँ पर एक सिंपल सी कंडीशन सेट करने वाले हैं। सो बेसिकली हम scanner को ये कह रहे हैं कि जब मार्केट ओपन होता है तो पहले पाँच मिनट की जो कैंडल बनती है वो पिछले दिन की क्लोजिंग से टू परसेंट से डाउन होनी चाहिए। यानी पहले, पहली जो कैंडल बनती है पाँच मिनट की वो पिछली, पिछले दिन के क्लोजिंग से टू परसेंट डाउन होनी चाहिए। सो, पिछले दिन की क्लोजिंग प्राइस से ये टू परसेंट डाउन होनी चाहिए कैंडल। यानी यहाँ पे हम देख रहे हैं कि यहाँ पर selling pressure कितना है और, और ऐसे stocks को हम फिल्टर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अभी हम लोग ऐसी एक कंडीशन लगा लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखूंगा ओपनिंग रेंज। ओपनिंग रेंज यहाँ आ गया, तो ओपनिंग रेंज पे यहाँ पे मैं क्लोज ले लूँगा एंड फाइव मिनट्स रखूंगा टाइम फ्रेम एंड डन पे सिंपली क्लिक कर देना, हमें ज़्यादा चेंजेस नहीं करना है। आगे मैं लिखूंगा डाउन बाय ये वैल्यू को मैं टू कर दूंगा, परसेंटेज को मैं चेंज नहीं करूंगा। तो ऐसे हो गई हमारी एक कंडीशन। हमने यहाँ पे लिखा है कि ओपनिंग प्राइस जो है पहले पाँच मिनट की वो डाउन होनी चाहिए बाय टू परसेंट। तो ये हो गया। इसके आगे मैं लिखूंगा प्रीवियस, यानी हमें प्रीवियस डे की क्लोजिंग भी कंसिडर करनी है। तो अभी मैं यहाँ पर लिखूंगा प्रीवियस, प्रीवियस एंड कैंडल। तो ऑफसेट बाय वन है क्योंकि हमें पिछले दिन की क्लोजिंग को कंसिडर करना है, ज़्यादा चेंजेस नहीं करना है, सीधा डन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी आधी कंडीशन लग चुकी है, opening range down by two percent and previous day की क्लोजिंग से ये टू परसेंट डाउन होनी चाहिए। तो यहाँ पर हमारी आधी कंडीशन लग गई। अब हमें इसे Index के साथ कंपेयर करना है। अब दोस्तों ध्यान दीजिए, यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग पार्ट है। Scanner लगाना अगर आपको आ जाएगा तो आप अपनी आइडियाज़ लगाकर बहुत सारे अच्छे अच्छे Scanner बना सकते हो अपने हिसाब से। तो अब दोस्तों यहाँ पर हमें अगली कंडीशन क्या करनी है, निफ्टी को, निफ्टी जो है वो फाइव मिनट्स कैंडल में बुलिश रहना चाहिए। तो मैं आपको पहले यहाँ पर चार्ट्स में दिखा देता हूँ। निफ्टी, निफ्टी की जो पहली कैंडल है, जो सबसे पहले जब मार्केट ओपन होता है वो कैंडल ग्रीन में रहनी चाहिए, यानी पिछले दिन से ऊपर रहनी चाहिए। तो यही दोस्तों आपको Scanner में लिखना है कि स्टॉक टू परसेंट डाउन होना चाहिए, लेकिन निफ्टी Index जो है in the same time frame ये बुलिश रहना चाहिए। तो यहाँ पर एक अनदर कंडीशन हमें ऐड करनी है, तो मैं यहाँ पे ऐड अनदर कंडीशन पे क्लिक करूंगा। तो यहाँ पे हमें एंड आ जाएगा। एंड के बाद दोस्तों हमें यहाँ पे सिंबल का यूज़ करना पड़ेगा। तो कंपैरिजन करने के लिए हमें हमेशा सिंबल यूज़ करना पड़ता है। तो मैं सिंबल ले लूँगा। बाद में हम लोग ब्रैकेट में लिखेंगे Nifty 50 Index, क्योंकि हम निफ्टी के साथ कंपेयर कर रहे हैं तो यहाँ पे Nifty 50 लिखना पड़ेगा। निफ्टी इंडाइसेस आ गया। इसके आगे हम लोग लिखेंगे ओपनिंग रेंज, क्योंकि हमें इसका ओपनिंग प्राइस कंपेयर करना है। तो यहाँ पे मैं ओपनिंग रेंज ले लूँगा पहले। ओपनिंग रेंज में वही सेम चीज़ें मैं रिपीट करूँगा। टाइम फ्रेम में रखूँगा फाइव मिनट्स का एंड डन पे सिंपली क्लिक कर दूंगा। अभी दोस्तों यहाँ पे हमारा सिंबल का पहला ब्रैकेट कंप्लीट हो जाता है। ब्रैकेट के बाहर मैं वापस प्लस साइन पर क्लिक करूंगा और लिखूंगा हायर देन। हायर देन मुझे यहाँ पे मिल गया। हायर देन मैंने यहाँ पे क्यों लिया है, क्योंकि हमें निफ्टी Index जो है ये बुलिश चाहिए। तो जब ग्रीन कैंडल बनेगी और निफ्टी Index की क्लोजिंग ये हायर देन होगी तब भी हमें एक ग्रीन कैंडल मिलेगी। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे निफ्टी में हायर देन लिया है। एंड दोस्तों यहाँ पर मैं वापस एक बार सिंबल का यूज़ करूँगा। सिंबल लिखूंगा यहाँ पे मैथ फंक्शन। सिंबल के ब्रैकेट के अंदर मैं लिखूंगा Nifty Index, क्योंकि हमें निफ्टी की ओपनिंग एंड क्लोजिंग दोनों चाहिए। तो पहले मैं यहाँ पे Nifty 50 ले लेता हूँ। Nifty 50 के बाद मैं प्लस साइन पर क्लिक करके लिखूंगा ओपनिंग रेंज।
ओपनिंग रेंज यहाँ पे क्लिक करूँगा, लेकिन यहाँ पे दोस्तों मैं ओपनिंग रेंज का क्लोजिंग नहीं लूँगा क्योंकि पहले हमने क्लोजिंग लिया था, अभी मैं ओपन लूँगा। एंड डे पे यहाँ पे मैं वापस टाइम फ्रेम फाइव मिनट्स का रख दूंगा। तो पहले हमने यहाँ पे क्लोजिंग लिया, फिर नेक्स्ट हमने यहाँ पे ओपन ले लिया। तो ये हमें कंफर्मेशन दे देता है कि निफ्टी में एक ग्रीन कैंडल बना है एंड जो stocks है जहाँ पे जो टू परसेंट डाउन है पिछले दिन की क्लोजिंग से, वो पहली कंडीशन में हमारा आ चुका है। तो ये सब होने के बाद दोस्तों हमें एक स्कैन नेम दे देना है, तो मैं यहाँ पे बुलिश लिख देता हूँ two percent, bullish by two percent and simply scan and save पर क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों स्कैन एंड सेव करने के बाद आपके पास एक ऐसी लिस्ट आ जाएगी stocks की जो पहले पाँच मिनट में टू परसेंट डाउन है अपनी पिछली क्लोजिंग से and Nifty index on the other hand bullish है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो बहुत सारे stocks हमारे पास आ गए हैं। तो ये stocks मैंने पहले से ही यहाँ पर zerodha में ऐड करके रखे थे। तो सबसे पहले मैं आपको के ई सी लिमिटेड दिखा देता हूँ। फाइव मिनट्स चार्ट हमने यहाँ पे ओपन किया है। इसका प्रीवियस डे क्लोजिंग आप देख सकते हो चार सौ बारह रुपये का है। एंड अगर हम लोग पहली पाँच मिनट की कैंडल देखें तो ये डाउन है till four three ninety two rupees. तो चार सौ बारह से थ्री नाइन्टी टू रुपीज़ तक स्टॉक नीचे आया है। तो दो परसेंट से ऑलमोस्ट ये स्टॉक डाउन ही है, दो परसेंट से ज़्यादा ही है। और उसके बाद में आप देख सकते हो कैसा यहाँ पे रीबाउंड आया है इस स्टॉक में। ऐसा हमेशा नहीं होता दोस्तों, अगर डाउन ट्रेंडिंग stocks रहेंगे तो वो और भी ज़्यादा नीचे जा सकते हैं, लेकिन जो अप ट्रेंडिंग वाले stocks रहते हैं वहाँ पे एक रिवर्सल अच्छा हमें देखने मिल सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी लिस्ट में एक डाउन ट्रेंडिंग वाला स्टॉक भी है। तो ये आप देख सकते हो वैभव ग्लोबल, इसका ओपनिंग हमें नीचे वाला मिला था, लेकिन उसके बाद स्टॉक ने कोई रिवर्सल नहीं दिखाया, तो स्टॉक ये लगातार नीचे ही गिरता गया। तो स्टॉक ये टू परसेंट डाउन था, इसलिए हमारे लिस्ट में वो आ गया। तो ऐसे stocks भी होते हैं, सिर्फ हमें देखना है कि कौन सा स्टॉक ट्रेंडिंग है और कौन सी स्टॉक का ट्रेंड स्ट्रांग है। अगर अप ट्रेंड स्टॉक का स्ट्रांग है और वो टू परसेंट डाउन है तो वहाँ पे हम इजीली बाय करके अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हैं। वीडियो खत्म करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि streak ये जो प्लेटफॉर्म है ये फ्री नहीं है। तो streak यूज़ करने के लिए हमें इसके मंथली चार्जेस पे करने पड़ते हैं और उसकी वजह से ये हमें अपना डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर यूज़ करने देता है। तो streak के मंथली प्लान है, आप वो जाकर चेकआउट कर सकते हो। तो streak का दोस्तों सेवन डेज का फ्री ट्रायल है, वो आप यूज़ करके देख सकते हो। अगर आपको streak पसंद आता है तो आप अपग्रेड कर सकते हो। streak का लिंक आपको दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप streak के लिए रजिस्टर कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको yash tv को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए, क्योंकि stock market से रिलेटेड मैं बहुत सारी इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ यहाँ पर फ्री में देते रहता हूँ।